हर वो इंसान जो मार्केट में आता है वो ये चाहता है कि किस तरह से वो पैसा कमा पाए मार्केट में। तो मार्केट में यदि आप शॉर्ट टर्म ट्रेड करते हैं तो टेक्निकल्स काफ़ी यूज़फुल होता है और टेक्निकल्स में भी काफ़ी इंडिकेटर्स हैं। तो आज के एपिसोड में मैं फिबोनाकी रिट्रेसमेंट्स पे, Pivot Levels पे और support and resistance levels को कैसे आइडेंटिफाई करते हैं उन पे बात करूंगा। तो मैं Amar, senior vice president research at Angel One, आपका मार्केट यात्रा के इस नए एपिसोड में स्वागत करता हूं। तो शुरू करने से पहले मैं आपसे रिक्वेस्ट करूंगा कि हमारे चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें and click the bell icon so that you don't miss any video. सबसे पहले फिबोनाकी रिट्रेसमेंट्स से शुरू करता हूं। तो यदि मैं इसकी हिस्ट्री में जाऊं तो इटली के एक प्रसिद्ध मैथमेटिशियन थे लियोनार्डो बिगोलो, उन्होंने फिबोनाकी जो रिट्रेसमेंट्स हैं, फिबोनाकी लेवल्स हैं, उनको वेस्टर्न वर्ल्ड के सामने ट्वेल्थ सेंचुरी में लाया था। लेकिन कहा यह जाता है कि उन्होंने फिबोनाकी रिट्रेसमेंट्स जो हैं, लेवल्स जो हैं, ये इंडियन मर्चेंट्स से सीखा था और कहा जाता है कि इंडिया में फिबोनाकी लेवल्स जो हैं पिछले 2000 साल से यूज किया जा रहा था। फिबोनाकी नंबर सीक्वेंस जो है is associated with a golden ratio and that golden ratio is 1.16। ये हमें नेचर में देखने को मिलता है, ये हमें फ्लावर्स में रेशियो देखने को मिलता है, ये हमें प्लांट्स में देखने को मिलता है, ये हमें काफ़ी जगह ये रेशियो जो है वो अकर करते हुए हमें देखने को मिलता है। और फाइनेंशियल मार्केट्स में भी ये रेशियो काफ़ी पॉपुलर है और बहुत जो ट्रेडर्स हैं पूरी दुनिया के वो इस रेशियो को यूज़ करते हैं मार्केट्स में ट्रेड करने के लिए। TECHNICAL ANALYSIS में फिबोनाकी रिट्रेसमेंट्स जो हैं वो काफ़ी कॉमनली यूज्ड हैं, इन्हें फिब्स भी कहा जाता है। तो ये कुछ लेवल्स हैं जो आप प्लॉट कर सकते हैं। तो इसमें आपको करना क्या है कि आप एक मेजर बॉटम लेते हैं, सपोज निफ्टी की मैं बात करूँ तो आप निफ्टी का एक मेजर बॉटम लेते हैं, उसके बाद एक मेजर टॉप लेते हैं और उस मेजर बॉटम और टॉप को जब आप कनेक्ट करते हैं fibonacci retracement से तो कुछ लाइंस जो हैं, हॉरिजॉन्टल लाइंस जो हैं वो चार्ट पे बन जाती हैं। तो ये जो लाइंस हैं ये अलग परसेंटेजेस इनकी रहती है, जैसे 23.6, 38.2, 61.8 एंड 78.6। इसके अलावा 50% is also used, but you have to remember कि वो एक फिबोनाकी नंबर नहीं है। तो होता क्या है कि मार्केट्स इन लेवल्स को काफ़ी रिस्पेक्ट करता है, क्योंकि दुनिया के सारे ट्रेडर्स जो हैं इन लेवल्स को वॉच करते हैं कि इन लेवल्स पे मार्केट क्या करता है। तो बहुत बार आप देखेंगे कि मार्केट उसी लेवल पे सपोर्ट लेके वहां से बाउंस बैक हो गया है या उसी लेवल पे एक रेजिस्टेंस लेके मार्केट वहीं से करेक्ट कर गया है। जब आप fibonacci retracement प्लॉट करते हैं चार्ट पे एक मेजर बॉटम और एक मेजर टॉप को कनेक्ट करके, तो आपको important support and resistance zones मिलते हैं जो शॉर्ट टर्म ट्रेडिंग के लिए आप काफ़ी सक्सेसफुली यूज़ कर सकते हैं। पर यहाँ एक बात का आपको ध्यान रखना है कि आंख बंद करके इसे फॉलो नहीं करना है, इसे आप ज़रूर यूज़ कीजिए और ये आपको इंपॉर्टेंट लेवल्स के बारे में एडवांस में बता सकेगा कि कहाँ आपको एक्ट करना है। इसके साथ आप suppose for example Japanese candlesticks है वो यूज़ कर सकते हैं, फिर पिवट लेवल्स है वो यूज़ कर सकते हैं, तो आपके सक्सेस की जो प्रोबेबिलिटी है वो काफ़ी बढ़ जाएगी। तो जैसे आप फिबोनाची लेवल्स यूज़ कर सकते हैं मेजर सपोर्ट रेजिस्टेंस के लिए, वैसे ही Pivot Levels जो हैं वो भी काफ़ी पॉपुलर हैं जो आप यूज़ कर सकते हैं सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल्स के लिए। और चाहे आप इंडेक्स हो, चाहे वो आप स्टॉक हो, कमोडिटी, करेंसी, किसी में भी आप ये सब अप्लाई कर सकते हैं। तो पिवट में क्या होता है कि आप हाई, लो और क्लोज, मतलब डेली हाई, डेली लो और डेली क्लोज को ऐड करते हैं, तीनों को ऐड करते हैं और उसे थ्री से डिवाइड करते हैं तो आपको पिवट पॉइंट मिलता है। और उस पिवट पॉइंट को आप यूज करके आपको सपोर्ट वन और सपोर्ट टू मिलता है। मतलब यदि प्राइस यहाँ है तो आपको सपोर्ट वन और सपोर्ट टू मिलता है, और प्राइस यदि यहाँ है तो रेजिस्टेंस वन और रेजिस्टेंस टू मिलता है। तो शॉर्ट टर्म और इंट्राडे ट्रेडिंग के लिए Pivot Levels काफ़ी यूजफुल हैं और हमारे Angel One मोबाइल एप्लीकेशन में भी आप Pivot Levels जो हैं वो सेट कर सकते हैं और आप इंपॉर्टेंट लेवल्स को देख सकते हैं। अब अंत में मैं ज़रा सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल्स जो हैं उसके बारे में बात करूंगा कि ये एग्जैक्टली काम क्यों करता है, इसके पीछे क्या साइकोलॉजी है। तो फॉर एग्जांपल निफ्टी का मेजर सपोर्ट यदि 15,200 है और निफ्टी का मेजर रेजिस्टेंस सपोज 15,800 है, तो जब भी निफ्टी 15,200 के करीब आएगा तो, तो जिन ट्रेडर्स का व्यू बुलिश है, जो मार्केट में बुलिश है, वो क्या करेंगे, निफ्टी बाई करेंगे। तो बाई करेंगे तो मार्केट जो है वो ऊपर जाएगा। और जब वो 15,800 के करीब पहुंचेगा तो वो ट्रेडर्स जो हैं वो अपने प्रॉफिट बुक करेंगे, तो वो वहां सेल करेंगे। इसके अलावा वो ट्रेडर्स जो बेरिश व्यू रखते हैं वो जैसे ही 15,800 के जितने करीब निफ्टी जाएगा वहां वो शॉर्ट सेलिंग शुरू कर देंगे। तो इस कारण से क्या होता है कि जब मेजर सपोर्ट लेवल्स पे आप बाइंग देखते हैं तो वहां से एक रैली होती है, और मेजर रेजिस्टेंस लेवल्स पे आप सेलिंग देखते हैं तो वहां से करेक्शन होता है। और एक इंटरेस्टिंग बात यह है कि जब सपोर्ट और रेजिस्टेंस लेवल्स टूट जाते हैं तो वो रिवर्स कर जाते हैं, मतलब सपोर्ट जो है वो रेजिस्टेंस बन जाता है और रेजिस्टेंस जो है वो सपोर्ट बन जाता है। इसका भी मैं आपको एक एग्जांपल देता हूं कि सपोज निफ्टी में 15,800 जो पहले रेजिस्टेंस बना था, अब निफ्टी 15,800 के ऊपर ट्रेड कर रहा है, 15,850, 15,900।
तो जो शॉर्ट में थे उनके स्टॉप लॉसेस ट्रिगर हो जाते हैं, क्योंकि उन्होंने 15,800 के ऊपर स्टॉप लॉस लगा रखा था, तो उनके स्टॉप्स ट्रिगर हो जाते हैं। इसके अलावा जिनका व्यू बुलिश है वो देखते हैं कि मार्केट 15,800 के ऊपर चल रहा है, तो वो फिर बाइंग करने लगते हैं। इसीलिए जब भी कोई मेजर सपोर्ट या रेजिस्टेंस लेवल टूटता है तो उसके बाद एक मेजर मूवमेंट जनरली हमें मार्केट में देखने को मिलता है। तो आज के एपिसोड में हमने फिबोनाची रिट्रेसमेंट्स, Pivot Levels और सपोर्ट और रेजिस्टेंस सीखा। तो आशा करता हूं कि आपको ये वीडियो ज़रूर पसंद आया होगा। तो हमें लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें और अपने जो क्वेरीज हैं वो भी आप ज़रूर हमसे पूछें, so that we can reply back. And till we meet again, happy trading.
Investments in securities market are subject to market risks. Read all the related documents carefully before investing.